नमस्कार दोस्तों, मैं सी Anoop Bhatia स्वागत करता हूं आपका आज की इस वीडियो में जिसका टाइटल है credit card transactions and income tax. आपकी ओर से जो सुझाव मुझे मिलते रहते हैं उनमें अक्सर ये सुझाव मेरे सामने आया है कि सर क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शंस के बारे में कुछ क्लैरिटी Income Tax के पॉइंट ऑफ व्यू दीजिए। तो आज मैंने उसी विषय के मद्देनजर ये वीडियो बनाने का प्रयास किया है। कवरेज क्या है दोस्तों यहाँ पर हमारी आज की इस वीडियो का, why credit card transactions are on the radar of income tax department, what are various kinds of credit card transactions, के अलग-अलग तरीके के क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शंस क्या-क्या हैं और Income Tax डिपार्टमेंट के राडार पर क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शंस क्यों रहते हैं दोस्तों, और how to defend debits credit in your credit card account. अगर आपका क्रेडिट कार्ड अकाउंट है और उसमें कुछ डेबिट क्रेडिट हैं, कल Income Tax डिपार्टमेंट उन पर कोई क्वेरी करता है तो आप उनका जवाब किस प्रकार से आपको देना चाहिए। Can we claim credit card charges at deduction on computing income, कि आपने जो क्रेडिट कार्ड के चार्जेस दिए होंगे, से इंटरेस्ट दिया है या कोई प्रोसेसिंग फीस दी है या किसी प्रकार के और चार्जेस जो क्रेडिट कार्ड कंपनी ने यानी बैंक ने आपसे डेबिट किए हैं, उनका क्या हम Income Tax में कोई बेनिफिट उठा सकते हैं क्या। And precautions in dealing with credit card transaction, जो आज की इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है सर, वो ये प्रिकॉशन पोर्शन ही है जो मैं असेसीज एट लार्ज के लिए बात कहना चाहता हूं कि सर इन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो मुझे उम्मीद है कि क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन आपको income tax point of view परेशान नहीं करेंगे। तो इन्हीं कवरेज के पॉइंट्स के साथ मैं अब आपको आगे लेके चलता हूं। तो देखिए दोस्तों, यहां सबसे पहला प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूं, why credit card transactions are on the radar of income tax department. और इसी से एक मिलता जुलता प्रश्न मेरे सामने है जो आपके भी दिमाग में होगा कि साहब क्रेडिट कार्ड रखना क्या कोई अपराध है क्या? क्या क्रेडिट कार्ड, क्योंकि एक और सरकार बात कर रही है, भारत सरकार प्लास्टिक मनी यूज करिए, आप बैंकिंग के थ्रू ट्रांजैक्शन करिए, और दूसरी ओर जब हम बैंकिंग के थ्रू ट्रांजैक्शन करते हैं यानी क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन करते हैं तो Income Tax डिपार्टमेंट उसे थोड़ा नेगेटिव दृष्टि से देखता है। जैसे जो रिवाइज फॉर्म 26 का ऑप्शन आया है उसमें जो स्पेसिफाइड फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस पे बात की गई है उसमें क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शंस भी आपके रिपोर्ट होंगे। तो ऐसा क्या रीजन है, ऐसा क्या कारण है कि क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शंस Income Tax डिपार्टमेंट के राडार पे रहते हैं? मैं इसका सीधा सा एक तात्पर्य आपको बताता हूं सर कि क्यों ऐसा होता है। मान लीजिए ये मेरा क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट है और मैंने क्रेडिट कार्ड में से साल भर में 12 लाख रुपए खर्च कर दिए। बहुत अच्छी बात है सर, क्योंकि आज की इस इकोनॉमी में अगर मैं खर्च कर रहा हूं तो नेचुरली मैं कहीं ना कहीं किसी इंडस्ट्री को प्रमोट करता हूं। लेकिन होता क्या है सर, ये 12 लाख रुपए मुझे फर्दर पे भी करने हैं। अब जब मैं 12 लाख रुपए पे करूंगा सर, तो या तो किसी से मैं क्रेडिट लूंगा यानी उधार लेकर चुकाऊंगा क्रेडिट कार्ड कंपनी को, बैंक को, या मैं हो सकता है खाते में कैश डिपॉजिट करा दूं, या मेरे पास में कोई ऐसी इनकम है जिस पर मैं ऑलरेडी टैक्स देता हुआ आया हूं और मैंने उस पर्टिकुलर इनकम का प्रयोग अपने क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करने में यूज किया है।
तो Income Tax डिपार्टमेंट ये जानना चाहता है कि भाटिया जी आपने जब ये 12 लाख रुपए खर्च कर दिए तो इसका सोर्स क्या था? क्रेडिट कार्ड वाले ने तो आपको उधार की फैसिलिटी दी, लेकिन आपने फाइनली पैसा चुकाया तो होगा, और आइडियली वो जो पैसा चुकाया है वो आपका इनकम है। और अगर इनकम नहीं है, आप कहते हो नहीं सर मेरी इनकम तो 12 लाख नहीं है, तो कितने जनों ने आपको गिफ्ट कर दिया और ऐसे कौन से जने हैं जो गिफ्ट दे रहे हैं? आपने अगर कैश जमा करा दिया तो क्या उस कैश के ऊपर आपने ऑलरेडी Income Tax दे रखा है क्या? तो I hope आपको मेरी बात का अर्थ समझ में आ रहा है सर कि credit card transaction income tax department के राडार पे इसलिए है क्योंकि जब हम क्रेडिट कार्ड के पेमेंट करते हैं तो भारत सरकार जानना चाहती है कि what is the source of such particular payments being made by you. और अगर आपने इस चीज को कवर कर लिया तो सर मेरी ओपिनियन में क्रेडिट कार्ड रखना किसी भी प्रकार से कोई अपराध नहीं है। ये एक क्रेडिट कल्चर है, किसी को कंफर्टेबल है किसी को नहीं है, पर आप अपनी क्रेडिट्स को जरूर संभालिए, ये मैसेज मैं देना चाहता हूं। अब यहां देखिए sir, what are the various kinds of credit card transaction. तो तीन प्रकार के सर क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शन हैं मेरी ओपिनियन में। एक स्पेंडिंग यानी जो आप खर्चा करते हैं, दूसरा सर डिपॉजिट्स जो आप क्रेडिट कार्ड में पैसे जमा कराते हैं, और तीसरा चार्जेस जो क्रेडिट कार्ड कंपनी यानी बैंकिंग कंपनी आपके खाते से डेबिट ले लेती है। तो भारत सरकार का जो मुख्य ध्यान है वो इन डिपॉजिट्स की ओर है, जैसा मैंने पहले भी बोला। और स्पेंडिंग्स जो आप करते हैं नेचुरली सर वो फर्दर फ्यूचर में इन डिपॉजिट्स का बेस बनते हैं। तो ये तीन प्रकार के ट्रांजैक्शन हैं सर जो मुझे रेगुलरली किसी न किसी क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में मिल ही जाते हैं। अब यहां सर एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, how to defend debit credit appearing in your credit card statement. आपके खाते में जो डेबिट क्रेडिट हैं उनको कैसे डिफेंड करना है, यानी कल अगर Income Tax डिपार्टमेंट ने आपके क्रेडिट कार्ड के बेसिस पर आपका असेसमेंट खोला या किसी असेसमेंट में उन्हें क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट मिल गए, तो अब असेसी लोग उन्हें रिप्लाई फाइल करते हैं। क्या रिप्लाई फाइल करते हैं? असेसी को बताना पड़ता है कि हाँ साहब मैंने क्रेडिट कार्ड से इतने पेमेंट किए, क्यों किए, मेरे क्रेडिट कार्ड के पेमेंट करने के लिए मेरे पास में ये ये पर्टिकुलर अमाउंट्स थी, तो ये कैसे कैसे आई। अब इनको डिफेंड कैसे करना है। हालांकि ये जो मैं यहाँ पर आंसर देने वाला हूं सर वो फाइनल आंसर नहीं है, फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांस से ही डिसाइड हो पाएगा कि आप अपनी डेबिट क्रेडिट को कैसे डिफाइन करते हैं। जहां तक सर डेबिट्स का प्रश्न है, डेबिट का मतलब है क्रेडिट कार्ड से पैसे निकालना या खर्च करना, यानी डेबिट कार्ड को यूज करना, क्रेडिट कार्ड को यूज करना। जब आप क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं सर तो उसका डिटेल सीधे सीधे क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट में आ जाता है कि आपने पेट्रोल का पेमेंट किया, डीजल का पेमेंट किया, रेस्टोरेंट में खाना खाया या किसी पर्टिकुलर अमेजन फ्लिपकार्ट जैसी कंपनी से कुछ माल परचेस किया, तो डेबिट्स बड़े इजीली वेरीफाइबल होते हैं। इशू आता है सर क्रेडिट्स का। क्रेडिट मतलब जब आपका क्रेडिट कार्ड ड्यू हो गया over the period of time उसका बिल, और आप उस क्रेडिट कार्ड के बिल का भुगतान कर रहे हैं, तो जनरली लोग अपने बैंक खाते से भुगतान करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन बैंक खाते में पैसा कहां से आया, उस क्रेडिट की ओर सरकार का ध्यान है जिससे आपने पैसा जमा कराया। मान लीजिए मैं सैलरीड पेड पर्सन हूं, मेरी साल की सैलरी है 6 लाख, और मैंने सर 12 लाख रुपए के क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर दिए, तो naturally sir income tax department पूछेगा कि भाटिया जी ये 12 लाख कहां से ले आए, आप तो साल के कमाते ही 6 लाख हो। अब मुझे उन्हें उत्तर देना पड़ेगा कि सर ये 12 लाख रुपए लाने के लिए मैंने फॉर एग्जांपल मेरे फादर से कैश रिसीव हुआ था। अब कैश रिसीव हुआ, जैसे ही आप ये बोलते हो सर तो आपके फादर की ओर उंगली चली जाएगी कि पिताजी के पास इतने पैसे कहां से आए थे। और कहीं आपने गलती से ये बोल दिया कि साहब मैंने उनसे नकद लिया था और एक साथ ले लिया था, तो आज की डेट में एक सेक्शन है two six nine S T, वो ये कहता है साहब कि 2 लाख रुपए या उससे ज्यादा एक दिन में नकद ले लिया तो उतने की पेनल्टी है। कहने का मतलब क्या है सर, अगर आपके कभी क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शंस किसी प्रकार से Income Tax की इंक्वायरी के राडार पर आते भी हैं तो it would be better that you take help of your chartered accountant और tax consultant who will guide you better, and please explain him the real source of such particular credits, क्योंकि अगर आपने सही चीजें एक्सप्लेन नहीं करी तो कल आपकी कहानी डिपार्टमेंट में किस प्रकार से कैसे सही तरीके से रखनी है आपका कंसल्टेंट वहां हेल्प नहीं कर पाएगा। तो मेरा ये कहना है सर कि आपकी जो डेबिट क्रेडिट्स जो आई हैं उनमें क्रेडिट्स की ओर ध्यान बहुत ज्यादा है डिपार्टमेंट का, और क्रेडिट को डिफंड करने का बेस्ट तरीका क्या है सर कि वो क्रेडिट या तो आपकी टैक्स पेड इनकम है, और अगर टैक्स पेड इनकम नहीं है तो आपने गिफ्ट लिया। अब कई लोग, मैं आपको बताता हूं सर क्या करते हैं, आप लोग भी ऐसा हो सकता है कर रहे हो कि कई लोग क्रेडिट कार्ड में क्या तरीके से शुरू करते हैं कि बोला सर ठीक है, मान लीजिए मेरे पास एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है, मेरे किसी मित्र को पता चला कि एसबीआई क्रेडिट कार्ड से पेमेंट होगा तो सर 10% कैशबैक आएगा, तो उसने बोला कि भाटिया यार तू अपने क्रेडिट कार्ड से भुगतान कर दे, मैं तेरे को पैसे दे दूंगा। तो मैंने 10% के कैशबैक के चक्कर में उसको भी कुछ बेनिफिट होना है, कुछ मुझे भी होना है, मैंने उसके पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर का भुगतान कर दिया अपने क्रेडिट कार्ड से। उसने मेरे को कैश जमा करा दिया, मैंने वो कैश अपने बैंक अकाउंट में जमा कराया और बोला कि साहब ये मेरे को कैश मेरे फ्रेंड ने दिया था। अब एक दो साल में क्वेरी हो गई तो बहुत बढ़िया, Income Tax डिपार्टमेंट तो सर छह छह साल बाद एक्टिवेट होता है, और उस समय जब वो एक्टिवेट होता है और आपसे पूछता है कि लाओ साहब प्रूव करो ये पैसा आपके फ्रेंड ने दिया था, मान लीजिए वो ट्रांसफर होके कहीं और चला गया या उससे मेरी दोस्ती किसी वजह से आज नहीं रही, तो ऐसी समस्याओं में सर Income Tax डिपार्टमेंट क्या करता है, इन क्रेडिट को इनकम मान लेता है, और यदि वो इनकम मान लेगा तो सर ये अनएक्सप्लेन्ड इनकम मानते हुए 60% की रेट से टैक्सेबल इनकम है। I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं। और इसलिए सर अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति के लिए अपने क्रेडिट कार्ड का प्रयोग करते हैं तो better have something in writing from that other person कि हाँ साहब Anoop Bhatia ने मेरे पर्पजेज से ये पर्टिकुलर पेमेंट किया है और मैंने उसको ये पर्टिकुलर पेमेंट इस इस प्रकार से कर दिया, ताकि कल मैं Income Tax डिपार्टमेंट में एस्टेब्लिश कर पाऊं कि सर चाहे मेरी इनकम कम है, क्रेडिट कार्ड के ट्रांजेक्शन या क्रेडिट ज्यादा किए हैं, पर वो फुल्ली एक्सप्लेनेबल है। अगर आप एक्सप्लेन कर सकते हैं तो सर घबराहट नहीं है, नहीं कर सकते तो वहां Income Tax डिपार्टमेंट उन क्रेडिट्स को इनकम मानते हुए 60% की टैक्स रेट पे दोस्तों आपको टैक्स करने की पावर रखता है। तो डेबिट क्रेडिट को संभालना सर, इसमें भी क्रेडिट को संभालना एक बहुत बड़ा इशू है जो आपको सतर्क रह करके करना चाहिए। एक इंटरेस्टिंग क्वेरी देखिए sir, can we claim credit card charges as deduction on computing income. मान लीजिए क्रेडिट कार्ड वाले सर, आप कितना भी बोले वो जीरो फीस वाले क्रेडिट कार्ड बहुत सारे इशू होते हैं, पर कहीं ना कहीं क्रेडिट कार्ड कंपनियाँ यानी बैंक आपसे क्रेडिट कार्ड के पेटे चार्जेस वसूल करती हैं, and then a person feels cheated. वो एक अलग विषय है, मैं आज उस विषय पर नहीं बात कर रहा, लेकिन आपसे ये जरूर कहूँगा सर, अगर क्रेडिट कार्ड के पेटे आपके क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में कोई चार्जेस डेबिट हैं, जैसे मान लीजिए एनुअल मेंटेनेंस, तो आप ये चार्जेस का Income Tax में डिडक्शन ले सकते हैं नहीं? तो बाय डिफॉल्ट आंसर है कि नहीं सर, डिडक्शन नहीं मिलेगा। लेकिन यदि आप क्रेडिट कार्ड का प्रयोग बिजनेस के पर्पजेस से करते हैं और आपके बिजनेस में क्रेडिट कार्ड से आप कोई पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन करते हैं और क्रेडिट कार्ड कंपनी ने कोई चार्जेस लिए हैं, तो वो चार्जेस मेरी ओपिनियन में क्लेम किए जा सकते हैं। यानी as an individual, as a non businessman जब मैं क्रेडिट कार्ड यूज करता हूं और चार्जेस देता हूं तो जनरली उनका डिडक्शन नहीं मिलता, लेकिन जब एज अ बिजनेसमैन मैं क्रेडिट कार्ड का यूज करता हूं तो सर डिडक्शन मिलने की संभावना है। हालांकि इस विषय पर ज्यादा clarity facts and circumstances based होकर आपका tax consultant या चार्टर्ड अकाउंटेंट और अच्छे से आपको गाइड कर सकता है। अब लाख पते की बात सुन लीजिए दोस्तों, precaution and dealing with credit card transaction. Credit card transaction deal करते समय आपको क्या-क्या प्रिकॉशन रखना है मेरी ओपिनियन में। Please maintain a record of source of credit in your statement. अगर आप क्रेडिट्स यानी आपने क्रेडिट कार्ड में पैसे जो जमा कराए उसके लिए पैसा कहां से आया, ये एक्सप्लेन करने की पोजीशन में आप होने चाहिए हो। अगर आप इस पोजीशन में नहीं हो, और एक्सप्लेन करना ही केवल पर्याप्त नहीं होगा बल्कि प्रूव भी करना पड़ेगा। जैसे मैंने किसी दोस्त के बदले दोस्त के लिए क्रेडिट कार्ड का प्रयोग किया, उसने कैश दिया, बाद में जब उसका स्टेटमेंट देने की बात आई Income Tax में कंफर्मेशन की कि हाँ साहब उसने मेरे को Anoop Bhatia को पेमेंट दिया था एक लाख, क्योंकि Anoop Bhatia ने उसके लिए एक पर्टिकुलर फ्रिज खरीद लिया था। तो सर कल अगर वो व्यक्ति मेरे को लिख कर नहीं देता, डिपार्टमेंट में जब भी मांगा जाएगा कि वो एक लाख कहां से लाया था, तो Income Tax डिपार्टमेंट बोलेगा जी ठीक है भाटिया जी तो आपकी इनकम है, ठीक है। तो आप समझिए सर, सोर्स ऑफ क्रेडिट पे ध्यान रखना बहुत जरूरी है। Avoid spending for others through your credit card for other. हो सकता है मेरे इस सुझाव से आपकी लड़ाई हो जाए दोस्तों से, लेकिन मेरा बड़ा स्पष्ट राय है सर, क्रेडिट कार्ड का प्रयोग केवल अपने ट्रांजैक्शंस के लिए करिए, दूसरे व्यक्तियों के ट्रांजैक्शन, दूसरे व्यक्तियों का मतलब कोई मित्र भी हो सकता है, कोई व्यवहारी भी हो सकता है, कोई रिश्तेदार भी हो सकता है, अवॉइड करिए सर। हम थोड़े से बोनस पॉइंट्स क्रिएट करने के चक्कर में दूसरे व्यक्तियों के लिए अपने क्रेडिट कार्ड से जब भुगतान करते हैं और मान लीजिए उस दूसरे पर्सन ने मुझे बैंक टू बैंक ट्रांसफर कर दिया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है सर, आराम से करिए। लेकिन जब वो मुझे कैश दे रहा है तो सर कैश लेना अवॉइड करिए, क्योंकि कैश लेकर के खाते में जमा कराना, आप इसे मान के चलिए, ये एक प्रकार का Income Tax डिपार्टमेंट की नजर में अपराध है जिसे वो 60 परसेंट रेट से टैक्स करने की ताकत रखते हैं। तीसरी बात, don't forget to file ITR for the relevant year. अगर आपने क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शन किए हैं, चाहे आपकी इनकम लेस देन 2.5 लाख है, तो भी सर मेरा आपको सुझाव है प्लीज फाइल योर आईटीआर, क्योंकि ये बात मैं लगातार अपनी वीडियोस में कहता रहता हूं कि वो लोग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के राडार पे ज़्यादा आते हैं जो नॉन कंप्लायंट हैं, जो आईटीआर नहीं भरते, बनस्पत उनके, ठीक है, जो आईटीआर भरते हैं। तो अगर आपने क्रेडिट कार्ड ट्रांजेक्शन किए हैं सर, तो आप अपनी रिटर्न भरिए, जो आपकी रेगुलर इनकम है वो दिखाइए। There are less possibilities of your assessment getting opened up. तो ये कुछ प्रिकॉशंस हैं सर, जिनका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शन ज़्यादा तकलीफ नहीं देंगे। अंत में दोस्तों मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं मुझे सुनने के लिए और मेरा उत्साहवर्धन करते रहने के लिए। आपसे मिले सुझावों के आधार पर ही मैं समय-समय पर छोटे-छोटे वीडियोस बना के आपके सामने लाता रहता हूं। मुझे उम्मीद है कि क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन पर बनाई ये वीडियो आपके लिए निश्चित रूप से उपयोगी होगी। यदि आपके क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन पर कोई स्पेसिफिक क्वेरी हो आप मुझे लिखिए, मैं कोशिश करूंगा कि जितनी मेरी छोटी सी नॉलेज है उससे आपको कोई उपयुक्त समाधान दे सकूं। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।